lotusayurvedaindia में आपका फिर से स्वागत है। मैं हूं utpalchaudhary। आज मैं हम आपसे बात कर रहे हैं कि आपके गले में अगर खराश हो जाती है तो डॉक्टर के पास जाने की क्या ज़रूरत है। आपके पास आपके किचन में या खिचखिच दूर करने का इलाज है, तो क्या है, कैसा है, ये मैं आपको बता रहा हूँ। सर्दियों का मौसम आते ही हमें कई तरह के स्वास्थ्य समस्याओं का सामना करना पड़ता है। मौसम में बदलाव होते ही गले की खराश, सर्दी, खांसी जैसी कई स्वास्थ्य समस्याएं लोगों को होने लगती हैं। सर्दी, खांसी, बुखार जैसी मौसमी बीमारियां एक से दो दिन में ठीक हो जाती हैं, लेकिन गले में खराश की समस्या बनी रहती है। गले की खराश से राहत पाने के लिए कुछ लोग दवाएं लेते हैं, कुछ बाजार में मिलने वाले सिरप का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन गले में होने वाली खराश ठीक नहीं होती है। अगर आप भी गले की खराश की समस्या से जूझ रहे हैं तो आप हमें आपको किचन में ही मौजूद ऐसे पांच चीज़ों के बारे में बताने जा रहे हैं जिसका इस्तेमाल करके आप खिचखिच को हमेशा के लिए टाटा बाय बाय कर सकते हैं। तो क्या हैं वो चीज़ें, आपको बता रहा हूँ। पहला है नमक वाला पानी। सुबह से शाम तक दो से तीन बार नमक वाला गर्म पानी से गरारा करें। यह एक बेहद ही आसान काम है, लेकिन इसका गले पर कमाल का असर देखने को मिलता है। यह आपकी तकलीफ को कई गुना तक कम कर देगा और खराश महसूस होना बंद हो जाएगी। इसके साथ ही गले में किसी भी तरह की बैक्टीरिया जमा होगा तो निकल जाएगा। इसके बाद है खराश को दूर करने के लिए हर्बल टी। गले में इन्फेक्शन के लिए हर्बल टी पीना अच्छा ऑप्शन है। इस चाय से गले को गर्माहट मिलेगी, खराश कम होगी और शरीर को इम्यूनिटी मिलेगी। सो ये उपाय आप अपना सकते हैं। अदरक की बिना दूध वाली चाय फायदेमंद होती है। इसे बनाने के लिए अदरक के टुकड़ों को एक कप पानी में उबालें और छान कर पिएं। इसके अलावा कैमोमाइल टी और ग्रीन टी भी अच्छा असर दिखाती है। यहाँ मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर अदरक वाली चाय बना रहे हैं बिना दूध की, तो अदरक बारीक बारीक आपको काटना होगा। ऐसा नहीं अदरक का आपने थोड़ा सा टुकड़ा लिया और उसको डाल दिया, चाय उसमें परफेक्ट नहीं बनेगी। चाय तभी परफेक्ट बनेगी जो अदरक को कूट कूट के उसमें परफेक्टली डालेंगे तो रस उसका अदरक का निकल के परफेक्ट चाय में आएगा।
अगला उपाय है हमारा शहद। देसी नुस्खों में शहद का अच्छा खासा इस्तेमाल किया जाता है। इसकी वजह है कि शहद में एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं, जो गले की खराश, गला दर्द, खांसी और जुकाम को दूर करने में कारगर है। शहद को जब गर्म पानी में डालकर पी सकते हैं तो हर्बल टी में डाल के क्यों नहीं पी सकते हैं, या फिर इसे अदरक के साथ भी खाया जा सकता है। मस्त कॉम्बो है अगर अदरक और शहद आप खाएंगे, लेकिन अदरक खाएं तो छील लें, छीलने के बाद ही उसको यूज करें। अगला उपाय है लौंग। गले की खराश के लिए लौंग का आप कई तरीकों से इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे सादा चबाया जा सकता है, गर्म पानी में लौंग डालकर इसका सेवन कर सकते हैं, या फिर लौंग की हर्बल टी बना सकते हैं। लौंग की हर्बल टी बनाने के लिए लौंग को एक कप पानी में उबालें और आधा चम्मच शहद डाल के छानें और फिर पिए। घर पे ही आप कर सकते हैं खराश का इलाज, बाहर जाने की ज़रूरत नहीं। हमारा अगला उपाय है लहसुन। गर्म या भुजा हुआ, भुना हुआ लहसुन आपको सर्दी जुकाम से दूर रखता है और गले की खराश को दूर करने में अच्छा असर दिखाता है। इसमें एंटी माइक्रोबियल गुण होते हैं जो इन वायरल इन्फेक्शन को दूर करने में अच्छा असर दिखाते हैं। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आप घर में आपके किचन के अंदर मौजूद चीज़ों से ही आप अपना गले की खिचखिच दूर कर सकते हैं। कहीं डॉक्टर के पास पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको बनाना पड़ेगा। या आपकी वाइफ है, सिस्टर है, या घर में कोई और है, सर्वेंट है, किसी को बोल के भी आप चाय बनवा सकते हैं या खुद बना सकते हैं। लेकिन आज सेल्फ सर्विस का ज़माना है, हम अपने घर वालों को तकलीफ़ क्यों दें? हम खुद चाय बनाए ना, मस्त चाय पी के टेस्ट उनको भी पिलाएं। गले की खराश आपकी भी दूर हो, उनकी भी दूर। तो कैसा लगा हमारा आज का वीडियो? अगर अच्छा लगा हो तो हमारा वीडियो लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।